हेलो फ्रेंड्स रेस्पी जैबन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत ही टेश्टी और क्रीमी चोकलेट मूस इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में तो बहुत ही टेश्टी है आप इसे जरूर ट्राइ करें अगर आपको रेस्पी पसंद आये तो वीडियो क लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं चोकलेट मूस बनाने के लिए सबसे पहले पैन में दो बड़े चेमच कॉन फ्लार लेंगे आप इसकी जगह पर कश्टरड पाउडर या मैदा भी ले सकते हैं इसम तरह से मिलाएंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े यह अच्छी तरह से मिल गया है अब इसमें दो बड़े चेमच क्रीम डालेंगे और इससे मिलाएंगे आप चाहे तो घर की ताजी मलाई भी डाल कर मिला सकते हैं इसमें एक छोटा चेमच कॉफी डालेंगे और एक पिंच नमक डाल कर मिला लेंगे अब इसमें थोड़ा सा डाइक चोकलेट डाल कर मिलाएंगे और इसे गैस पर चढ़ा देंगे गैस का फ्लेम लो रखेंगे इससे कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये गाढ़ा न हो जाए ये गाढ़ा हो गया है अब हम गैस का फ्लेम आउफ कर देंगे इसे निकाल लेंगे अब हम इसे बोल में डाल कर फिल करेंगे कितना यम्मी और टेश्टी दिख रहा है इसे एक घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे एक घंटे बाद इसे फ्रीज से निकाल लेंगे और ग्रेटर चोकलेट से गार्लिस करेंगे बहुत ही क्रीमी और टेस्टी चोकलेट मूस बन कर तयार है आप इस रेस्पी को जरूब ट्राइ करें अगर आपको रेस्पी पसंद आए तो वीडियो की नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें